Hello everyone, आज हम discuss करेंगे engineering graphics का topic cycloid. So first of all, we will understand what is cycloid. So it is a curve traced by a point on the circumference of a circle which rolls along a straight line without slipping. क्या मतलब हुआ यहाँ पर इसे आप बात करते हैं एक circle कि अगर एक circle पर में एक point mark कर दू with the help of a ink. अब वो circle आपका roll कर रहा है किसी एक straight line पर without slipping. तो उस point से जो curve trace हुआ होगा, उस curve को हम बोलेंगे cycloid. In a one complete revolution. एक revolution में जो curve बनता है उसको हम cycloid बोलते हैं. ठीके, तो यहाँ पर हमको cycloid बनाना है, और circle का diameter हमको दिया हुआ है 50 mm, जो rolling diameter दिया है 50 mm. अब इस question में tangent and normal भी draw करना है, तो सबसे पहले हम cycloid बनाने के इसे पहले हमको एक circle draw करना पड़ेगा 50 mm diameter का. तो यहाँ पर मैं एक circle draw कर लिता हूँ, तो देख लिजए यहाँ पर draw कर रहा हूँ, circle diameter है आपका 50 mm, तो radius हो जाएगा 25 mm. ओके, यह draw कर लिया है मैंने यहाँ पर. अब circle के दिखिए, जब भी हम curves के question करते हैं, तो basic, अब best होता है कि हम 12 parts करें, 12 parts करेंगे तो हमारा better curve draw होगा, पर यहाँ पर मैं जो अभी आपको समझा रहा हूँ, मैं 8 parts से बता रहा हूँ, लेकिन आप जब question को solve करेंगे, आप इसको 12 parts से ही करेंगे, तो उससे क्या होगा आपका जो curve बनेगा, वो proper बनेगा, ठीक है, तो यहाँ पर मैंने इसके अभी total 4 parts कर दी है, अब इसको 8 parts में divide कर लेता हूँ, मैं, 8 parts कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर इसके, एंगल 45, आपको पता होगा, 8 parts जब करते हैं, तो 45 degree पर होते हैं, 8 parts, ठीक है, एक और part करना है, इसका, यहाँ पर, 45 degree, 45, 90, 135, इस तरह सेम कर लेते हैं, ठीक है, तो यह मैंने यहाँ पर इसके 8 parts कर दी हैं, अब क्या होगा, जब यह circle roll करेगा, तो कितनी length पर यह roll करेगा, यह हमको find करना है, तो देखें, यहाँ पर अगर circle की बात करें, तो जब यह पूरा एक complete revolution लेगा, तो जो यह length cover करेगा, उसको हम बोलेंगे circle का parameter, तो parameter circle का कितना हो जाता है, आपका 2 pi r, कितना होता है यह parameter of circle, जिसको हम capital P से denote कर देते हैं, P equal to 2 pi r, ठीक है, 2 pi r, r यहाँ पर क्या है आपका diameter, sorry r क्या है radius यहाँ पर, तो कितना हो जाएगा है, 2 into 3.14 into 25, जब इसको हम solve करेंगे, तो यह value आ रही है हमारी 157 mm, ओके, इसको solve करने पर हमको जो value मिली है, यहाँ पर 157 mm की value आपके, तो यहाँ पर, अब आपको एक line draw करना है, 157 mm की, इस point से, clear है, तो हम यहाँ पर मैं draw कर रहा हूँ, straight line 157 mm, यह draw कर लिए, अब आपने देखा होका, इस circle के 8 part की है, तो इस line के भी हम 8 part करेंगे, 8 divisions करेंगे, तो line division method का हम use करेंगे यहाँ पर, कैसे करते हैं, एक बार दोबारा repeat कर रहा हूँ, इस point से, इस corner point से, आपको एक line को incline करना है, मैं यहाँ पर 8 part कर रहा हूँ, ठीक है, एक line को incline करना है, ठीक है, और angle कितना लेते हैं acute angle लेते हैं means less than 90 degree तो मैं यहाँ पर less than 90 degree एक angle लेके incline कर दी यह line बना दी है मैंने यहाँ अब इसके मैं कितने part कर रहा हूँ यहाँ पर 8 part करूँगा यहाँ पर देख लिजिए किस तरह से 8 part कर रहा है इसको center मान के मैं यहाँ पर total 10 10 means 10 mm means 1 cm के divisions कर रहा हूँ 8 divisions कर रहा हूँ यहाँ पर ठीक है तो यह first division हो गया first arc लगाया मैंने 10 mm means 1 cm का arc लगाया अब इसको center मान के आपको आगे arc बढ़ाते जाना है ठीक है so see how I am doing the divisions here इसको center point mark करेंगे और उतने ही radius का mark लगाएंगे फिर इसको center mark करेंगे उतने ही radius का mark लगाएंगे तो यह same method जैसे हम plane scale यह diagonal scale में करते हैं उसी तरह से हम करते जा रहे हैं किस different नहीं है line division method सभी को आता होगा बताये भी है मैंने तो यहाँ पर हमने 8 divisions कर दी हैं इसके अब आपको क्या करना है यहाँ पर last वाला जो corner point है यह जो last corner point है इसको इस वाले division से जो आपका intersecting point बिला है इसको इससे join कर देना है join कर देंगे now what we have to do we have to draw a parallel line which is parallel to this line from all these 7 points so I will draw parallel line from all these 7 points तो इससे आपको क्या होगा यह जो line है आपकी उसमें भी divisions मिल जाएंगे आपको यह हमने draw कर दिये हैं यहाँ पर ओके अब यह जो remaining यहाँ से एक रह गया आपका इसको भी draw कर देता हूं मैं तो यह आपके divisions complete होगा हैं अब जो एक्स्ट्रा portion है उसको मैं यहाँ पर erase कर देता हूं तो यह एक्स्ट्रा erase कर दिया है यहाँ अपर क्लियर दिखिएगा आपको क्या करना है जितने भी यह point है यहाँ से आप मैं straight line draw कर रहा हूं तो straight line मैं जल्दी से draw कर रहता हूं यह ortho on कर रहा हूं मैं यह आप 157 ठीक है अब यहाँ पर इस point copy see you parallel lines draw करना है आपको सभी points से यह भी draw कर दिया आपने ठीक है अब यहाँ से एक line draw करना है जो बिल्कुल base line के parallel होनी चाहिए आपकी line फिर यहाँ से एक line draw करना है यह भी base line के parallel होनी चाहिए तो total मैंने यहाँ पर 8 divisions कर दिये अब numbering इसमें बहुत important है cycloid की case में तो numbering आप समझ लीजए यहाँ पर numbering किस तरह से करते हैं देखे जब आपका यह circle roll होना start होगा तो यह वाला जो point है यह सबसे पहले ground पर आएगा तो इसलिए इसकी numbering हम करेंगे 1 से फिर 2, 3, 4 मिस हम clockwise में स्री एंटी clockwise में numbering करना start करेंगे क्यों anti clockwise करेंगे कि जब यह roll करेगा यहाँ पर clockwise में तो यह वाला point सबसे पहले ground पर आजाएगा ओके तो यहाँ पर मैं mark करूँगा point 1 देख लीजे यहाँ पर यह 1 हो जाएगा आपका point this one will be second point third, fourth, fifth, sixth, seven, eight इसको मैं यहाँ पर mark कर रहा हूँ one dash, two dash, three dash, four dash, five dash, six dash, seven dash, eight dash तो यहाँ पर ही आप मार्क कर रहा हूँ है अब आपको क्या करना है जितने भी यह point है one dash, two dash, three dash, four dash यह आपका center point है तो इसको मैं mark कर देता हूँ C, ठीक है यह circle का आपका center point है तो इसको C mark कर रहा हूँ है यहाँ पर अब क्या करना है आपको यहाँ पर जितने भी यह point है 1 dash या 2 dash इन सभी points से आपको एक straight line draw करना है center line पर यह center line जा रही है आपकी center line पर means कितने mm की 25 वाइ 25 जितना radius है उतने mm की आपको line draw करना है तो यह कर रहा हूँ है यहाँ पर सभी points से draw करना है जितने भी point है उन points से आपको draw करते जाना है 6, 7 और ये 8 8- तो ये मैंने draw कर दिये तो ये points सब आपको naming यहापे मैं कर देता हूँ यह naming यहापे यह naming हो जाएगी आपके इनकी naming हो जाएगी C1, C2 इस तरह ऐसे naming कर देता हूँ मैं यहापर C1 C2 C3 C4 C5 जो points से उनकी according हम naming कर देता है जैसे 6 पर आजाएगा C6 7 पर C7 8 पर आजाएगा C8 तो यह आपकी final naming हो गई है आपको क्या करना है यहापर C1 को center मानना यह से यह point आपका C1 C1 को center मानन के 1 वाली जो parallel line जा रही है baseline के parallel उस पर उतने ही radius का arc लगाना है जितना circle का radius है तो क्या करना है आप इक बाद देख लिजे C1 को center मानना है तो center point आप किसको लेंगे C1 को center point लिया ठीक है radius कितना लेना है 25 का radius लेना है 25 radius लिया और किस पर arc लगाना है 1 वाली parallel line पर तो यह 1 की parallel line है जिए मैंने arc लगा दिया तो आपको यह intersecting point मिल जाएगा ओके अब radius किस पर लेंगे अब radius क्या लेना है अब radius लेंगे sorry आप center point लेना है हमको C2 C2 center point लिया आपने ठीक है radius कितना लेंगे हम 25 radius लेना है 25 radius और यहां से यह arc लगा देंगे फिर C3 फिर दबारा वोई arc लगाना है center point किसको मानना है C3 को center point मानना है इस बार radius लेना है 25 और C3 वाली जो line जा रहे है आप देख रहे है parallel line उस पर arc लगा देना है अब जब C4 से लगाएंगे C4 से जब आप arc लगाएंगे 25 का तो straight यहां पर आएगा हो देख लेते हैं किस तरह से आएगा center point किसको मानना है इस बार C4 को center point मानना है radius लेना है 25 का और यह arc draw कर देना है इस तरह से ओके जब आप देखेंगे जो arc draw हुआ है बिल्कुल straight draw हुआ होगा 4 point के parallel अब radius किसको मानना है sorry center point किसको मानना है C5 को center point मानेंगे radius लेंगे हैं 25 1 minute center point C5 radius 25 और यह arc लगा देंगे ठीक है अब next from center point मानेंगे C6 को यह center point हो गया C6 6 point कहा है आपका sorry यह 6 point ही है यहाँ पर 8 लिखा है इसको मैं change का देता हूँ यह आपका 6 point होगा यहाँ पर यह आपकी 6 वाली line जा रही है तो center point हो जाएगा C6 radius लेंगे 25 और यह arc लगा देंगे ओके now next center point is C7 7 वाली line यह जा रही है आपकी radius 25 यह arc लगा देंगे फिर जब C8 से हम arc लगाएंगे और radius 25 लगेंगे तो यह यहीं cut कर जाएगा आपकी 8 वाली line यह जा रही है यहाँ पर अब इसकी मैं इसको change कर देता हूँ यह delete कर देता हूँ यहाँ पर यह हो जाएगा आपका 6 point तो यह हमने कर लिया जो भी हमको arc मिले है इनको हमको join करते जाना है इनकी हम naming भी कर सकते हैं तो naming देखिए किस तरह से होगी सबसे पहले मैं points की naming कर देता हूँ यहाँ पर यह point हमको जो मिले है क्योंकि naming करना बहुत important है तो यह मैं capital में naming कर देता हूँ यह जो पहला point आपको मिला है यह p1 this one is p2, p3, p4, p5, p6, p7 and this one is last p8, p8, okay तो यह हमने यहाँ पर final points को mark कर दिया अब आपको इनको freehand curve के तुरू join करना है तो देखिए curve के तुरू कैसे हम join करेंगे start point आपका यह हो जाएगा ठीक है यह p point है आपका मिला starting point है इसको यहाँ से फिर हमको curve बनाते जाना है देख लिए जेक बार प्रोपर्ली यहाँ पर मैंने freehand curve के तुरू proper curve बनाया है और इनको join कर दिया है points को सभी p points को join कर दिया है तो आपका यह final arc बन गया है अब इसको select करेंगे हम इन arc को क्योंकि यह जो आपका arc draw हुआ यहाँ पर इसी arc को हम बोलते है cycloid means हमने यहाँ पर एक path को trace किया है जो path हमने trace किया है यहाँ पर मैं उसकी naming कर देता हूँ अब आपको assume करना है कि आपका यह point p था p point start हुआ था यहाँ से और यहाँ पर हमने p point को mark किया था और वो आपका mark जब rotate होता गया तो उसने यहाँ पर point show कर दिया है तो यहाँ पर मैं clearly mark कर रहा हूँ point p capital में mark कर दिया है तो यह show कर रहा है आपका यहाँ पर diagram तो यहाँ पर आपका cycloid proper बन गया है means यहाँ से p point start हुआ जब यह rotate हुआ तो p point कहा आ गया p1 पर आ गया फिर और rotate हुआ तो p2 पर आ गया तो इस तरह से पूरा आपका एक curve trace हो गया इसको हम बोलेंगे cycloid अब आपको question में बनाना है tangent and normal at a point 35 mm from the base line तो सबसे पहले मैं एक point को mark कर लेता हूँ जो कि base line से 33 mm है 33 mm अब अब है 33 mm उपर मैंने एक line point draw कर लिया है ठीक है अब इस base line के parallel point से एक line draw कर लेता हूँ ताकि यह इस point को intersect कर जाए means यहाँ पर curve को intersect कर जाए मैं यहाँ पर dimensions show कर देता हूँ कि कितना उपर draw किया है 33 mm given था आपको और भी dimensions जो है question की वो show कर देता हूँ diameter आपका 50 mm है diameter show कर देते हैं 50 mm यह length आपकी 157 है जो कि हमने calculate कि है 2 pi r का use करके यहाँ पर ओके तो यह इतना draw कर दिया है हमने अब यह जो point आपको मिला है इस point को मैं naming दे देता हूँ यहाँ पर एक कोई भी point आप दे दीजी यहाँ पर a दे दीजी नेमिंग ठीक है मैं यहाँ पर a point की naming दे देता हूँ इसको यह point मैं ले लेता हूँ यहाँ पर a ठीक है इस a point से अब आपको tangent ए normal draw करना है तो कैसे draw करते हैं समझना पड़ेगा आपको सबसे पहले अब आपको यहाँ पर a point को center मानना पड़ेगा a point को मैं center मान रहा हूँ यहाँ पर और इस center line पर आपको जितना circle का radius है उतने का arc लगाना पड़ेगा तो radius कितना है आपका 25 तो 25 का मैं यहाँ पर arc लगा रहा हूँ यह देखिए arc draw कर दिया है तो यह center line को यहाँ पर कहीं cut कर रहा है तो आपको यहाँ पर आप चाहिए तो इस point की naming दे सकते हैं कोई बहुत important नहीं है इसकी naming देना अब क्या करना है आपको इस point से जो यह intersecting point आपको यहाँ पर मिला है center line पर इस point से base पर means 25 mm पर एक line draw कर देना है ठीक है तो कि यह base आपकी कितना है यहाँ से center line से 25 तो यह line हमने draw कर दिये clear है अब इस point से इस point से आपको यहाँ पर intersect करते हुए एक line को draw कर देना intersect करना है इसको तो यहाँ मैं intersect कर दिया हम इसको आगे extend कर देता हूँ पहले पहले आप इतना समझ लीजे सबसे पहले A को center मानके center line पर arc लगाया कितने का arc लगाया है 25 का arc लगाया है मैंने यहाँ पर ओके देन फिर इसको base line से straight join कर दिया 25 length है यह और यहाँ से A point को join कर दिया अब इस line को extend करना है आपको तो यह extend कर दिया मैंने ठीक है तो इसको मैं separately show कर दिता हूँ यह जो line draw होई है इसको हम बोलते है normal ठीक है इसको हम बोलते है normal तो यहाँ पर यह normal line मैंने draw कर दिया अब जो tangent बनेगा आपका वो perpendicular होगा normal के लेकिन perpendicular भी इस तरह से होगा कि वो इस curve के tangent हो ठीक है तो इस चीच के आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जो curve है उसके क्या होना चाहिए tangent होना चाहिए और normal के perpendicular होना चाहिए आपका tangent ठीक है तो देखिए यहाँ पर मैं इसकी naming कर देता हूँ यह हो जाएगा आपका n and dash और एक काम करूँगा मैं साथ मैं tangent की naming कर दूँगा तो पहले यहाँ पर tangent draw कर लेता हूँ इस point से आपको tangent draw करना है कितने degree पर draw करना है आपको देख लेते हैं यहाँ पर तो यह हमको 90 degree पर यहाँ से draw करना है तो 90 degree पर मैं draw करना हूँ यह ठीक है तो यह 90 degree पर मैंने draw कर लिए line अब इस line को यह आगे extend करना है और इस तरह से extend करना है कि यह tangent ही रहे इसके ओके तो यह draw कर दिया हमने यहाँ पर line अब इसको भी हम dark कर देंगे line को तो यह जो line draw हुई है यह आपकी है tangent यहाँ पर यह जो हमने draw की है ध्यान रखना आपने इसको perpendicular draw किया है normal की अब यहाँ पर हम naming कर देते हैं tangent है normal की यह point हो जाएगा आपका n और यह हो जाएगा n dash तो इसको हम normal बोलते हैं और यह हो जाएगा t t dash ठीक है तो यह tangent and normal हमारा complete होगा है यहाँ पर तो यह final question हमने यहाँ पर complete कर लिया है of the cycloid यह simple cycloid था इसमें हम आगे discuss करेंगे next video में epicycloid and hypocycloid okay thank you very much Okay thank you very much Thank you very much Thank you very much झाल झाल